Sergei Pavlovich ने आज शो कर दिया कि वो इस हैवीवेट डिवीजन के लिए एक नाइटमेयर है और आज की फाइट में उसने arguably one of the best heavyweight wrestler को एक ही राउंड में नॉकआउट कर दिया। कर्टिस ब्लेड्स जैसे फाइटर को एक राउंड के अंडर फिनिश करने का मतलब यह है कि sergei Pavlovich अब रेडी है टाइटल शॉट के लिए। कर्टिस ब्लेड्स जिसे माना जा रहा था कि वो Jon Jones को सबसे टफ फाइट दे सकता है, उस फाइटर को फर्स्ट राउंड में नॉकआउट करने से यह पता लगता है कि sergei Pavlovich खुद कितना ज्यादा डेंजरस है। डेरिक लुइस, टाई टुइवासा और अब कर्टिस ब्लेड्स, जब भी sergei Pavlovich ने अपने पंच को लैंड किया है, कोई भी हैवीवेट फाइटर इस पंच को हैंडल नहीं कर पाया है। और ये चीज sergei Pavlovich के रिकॉर्ड में भी शो करती है, जिधर उसने अपनी 18 विंस में से 15 टाइम्स फर्स्ट राउंड फिनिशेस किए हैं। तो sergei Pavlovich की ये चीज तो माननी पड़ेगी कि वो एक स्केरी मॉन्स्टर है जो किसी भी हैवीवेट को नॉकआउट कर सकता है। फाइट की बात करें तो राउंड की स्टार्टिंग में कर्टिस ब्लेड्स काफी स्पीड मूवमेंट शो कर रहा था, वो लेग किक्स को थ्रो करने की ट्राई कर रहा था, वो जैब्स एंड फेक्स भी काफी अच्छे कर रहा था। बट जैसे ही sergei Pavlovich ने अपने पंच को थ्रो किया, कर्टिस ब्लेड्स के फेशियल एक्सप्रेशंस देखने वाले थे। ऐसा लगा कि ब्लेड्स वाज शॉक्ड कि भाई ये क्या पावर है। बाय the way Pavlovich का ये फर्स्ट पंच ब्लॉक हुआ था और ये कनेक्ट भी नहीं हुआ, बट स्टिल हम कर्टिस ब्लेड्स के फेस पर देख सकते थे कि उसने पावलोविच की पावर को फील किया। मुझे लगता है कि उस फर्स्ट पंच के बाद कर्टिस ब्लेड्स ये भूल चुका था कि उसको रेसलिंग भी आती है, क्योंकि जब तक ये फाइट चली कर्टिस ब्लेड्स जो एक रेसलर है उसने सिर्फ एक ही बार टेक डाउन करने की ट्राई की। अब टू बी फेयर, जब भी वो पावलोविच के साथ एक्सचेंज कर रहा था तो उसने लैंड किया अपने right straight punches, but Curtis Blaydes को यह पता होना चाहिए कि उसके पास उतनी पावर नहीं है कि वो sergei Pavlovich को नॉकआउट कर सके, इसीलिए उसको चाहिए था कि वो अपनी गेम खेले sergei Pavlovich को टेक डाउन करके। अब sergei Pavlovich की साइड से जो एक चीज नोटिस करने वाली है वो है कि वो अपने ओपोनेंट को कितनी जल्दी रीड कर लेता है। जब भी कर्टिस ब्लेड्स को यह लग रहा था कि sergei Pavlovich अपने पंचेस को थ्रो करने वाला है, वो हमेशा अपने गार्ड को ऊपर करके हल्का सा हेड को नीचे डक कर रहा था। अब कुछ सेकंड्स के लिए तो ये वर्क किया, बट जैसे ही sergei Pavlovich ने इसको रीड कर लिया, उसने ओवरहैंड राइट पंच को थ्रो करने की जगह राइट अपरकट को थ्रो किया। ये फाइट यहीं पर खत्म हो जाती, बट sergei Pavlovich इस अपरकट को पूरी तरह से कनेक्ट नहीं कर पाया। अब इसके कुछ ही सेकंड्स बाद जब ब्लेड्स ने फिर से सेम डिफेंस को शो किया तो इस बार sergei Pavlovich ने राइट ओवरहैंड को थ्रो किया जो डायरेक्टली कनेक्ट हुआ कर्टिस ब्लेड्स के टेम्पल में, जिसका रिजल्ट ये रहा कि कर्टिस ब्लेड्स नॉकडाउन हो गया और literally with the jab Sergei Pavlovich ने कर्टिस ब्लेड्स को रॉक कर दिया और यहां से स्टार्ट हुआ कर्टिस ब्लेड्स के एंड का। जब sergei Pavlovich मल्टीपल कॉम्बोस को थ्रो कर रहा था तो कर्टिस ब्लेड्स को चाहिए था कि वो अपनी रेसलिंग को यूज करे। इवन जो कमेंटेटर्स थे वो भी कंफ्यूज थे कि कर्टिस ब्लेड्स अपनी रेसलिंग को क्यों नहीं यूज कर रहा। और लास्ट में जब कर्टिस ब्लेड्स ने टेक डाउन करने की ट्राई भी की तब तक बहुत ज्यादा लेट हो गया था। sergei Pavlovich के पंचेस को लेने के बाद कर्टिस ब्लेड्स पूरी तरह से रिकवर नहीं था, जिसकी वजह से उसकी टेक डाउन करने की ट्राई सिर्फ एक फॉर्मेलिटी थी। और फाइनली sergei Pavlovich के प्रेशर और हैवी पंच कॉम्बिनेशन से Curtis Blaydes got knocked out. इस नॉकआउट के साथ sergei Pavlovich ने स्टेटमेंट दी है कि वो आ रहा है हैवीवेट बेल्ट के लिए। मैंने ये पहले भी कहा था कि Jon Jones के लिए इस हैवीवेट डिवीजन में मेरी ओपिनियन में जो सबसे टफेस्ट ओपोनेंट होंगे वो Curtis Blaydes, Sergei Pavlovich and Tom Aspinall होंगे।
कर्टिस ब्लेड्स तो अब खत्म, और जब तक टॉम एस्पिनल की टर्न आएगी तब तक Jon Jones रिटायर हो जाएगा। तो अब बचा सिर्फ Sergei Pavlovich. अब एज अ फाइटिंग फैन देखा जाए तो I hope कि Jon Jones स्टीपे मियोचिच की फाइट के बाद Sergei Pavlovich से फाइट करे। बट Jon Jones के as a legacy point of view से देखा जाए तो स्टीपे मियोचिच की फाइट के बाद मुझे नहीं लगता कि Jon Jones एक और फाइट करेगा और काफी चांसेस हैं कि स्टीपे की फाइट के बाद वो रिटायर हो जाएगा। अगर Jon Jones ने डिसाइड किया कि वो Sergei Pavlovich के साथ फाइट करना चाहता है तो ये सच में Jon Jones के लिए काफी रिस्की फाइट होगी। बट मे बी हमें ये फाइट जल्दी देखने मिले, क्योंकि अब रिसेंटली टॉक्स चल रही हैं कि Sergey Pavlovich as a backup fighter भी बन सकता है Jon Jones और स्टीपे मियोचिच की फाइट का। Jon Jones versus Ciryl Gane की फाइट में भी Sergei Pavlovich as a backup fighter बना था, तो I guess कि वो फिर से ऐसा करेगा। और इन केस अगर Jon Jones या फिर स्टीपे मियोचिच से कोई भी इंजर्ड हो जाता है तो वो फिर उसकी प्लेस में फाइट करेगा। तो एनीथिंग can happen, but एक चीज जो कंफर्म लग रही है कि अगर Sergei Pavlovich ऐसे ही फाइट करता रहा तो डेफिनेटली वो इस हैवीवेट डिवीजन का चैंपियन जरूर बनेगा।